नमस्कार मित्रों, मैं हूँ Dr Tanvi Singh, आपके अपने चैनल ETERNAL EDUSENSE CLASSES पर एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। तो हम जो है अभिज्ञानशाकुन्तलम् के प्रश्नों को देख रहे थे। जैसा कि मैंने आप सभी को बताया था कि इस बार मैं जो प्रश्न पत्र लेकर आई हूँ ये पूरे भारतवर्ष में विभिन्न एग्जामों में पूछे गए प्रश्न हैं। आप अभी तक जो भी लेकर प्रश्न पत्र आते हैं, या आपने देखा होगा यूपी का देख लिया या राजस्थान का देख लिया, ऐसे ऐसे आपने देख लिया, लेकिन अगर आपको पूरे भारत में Sanskrit से जितने भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो अगर एक ही मंच पर मिल जाए तो आपको उसका कितना लाभ होगा। तो यही सब देखते हुए मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ। तो उसी क्रम में मैं सबसे पहले अभिज्ञानशाकुन्तलम् के जितने भी प्रश्न हैं उनको एक साथ लेकर आई हूँ, ताकि अभिज्ञानशाकुन्तलम् से जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं वो सभी आपके सामने आ जाएं। उसको व्याख्या सहित देख लेंगे। बहुत नए प्रश्न बनेंगे तो एक दो, नहीं तो आपको मैं विश्वास दिलाती हूँ कि इन्हीं प्रश्नों में से आपको प्रश्न मिल जाएंगे। तो अभी हम जितने भी अभिज्ञानशाकुन्तलम् के उस दिन मैंने तीस प्रश्न लगभग सॉल्व कराए थे व्याख्या सहित, आज हम कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को देखने की। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें, अपने ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों तक इन वीडियोस को पहुंचाएं। ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। अगर आप Sanskrit विषय से किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, छोटे से छोटे एग्जाम, बड़े से बड़े एग्जाम, TGT हो, PGT हो, आर्मी हो, असिस्टेंट प्रोफेसर और NET हो, उस सब के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए ताकि जैसे जैसे वीडियो आए आप वैसे वैसे तैयारी करते रहें। क्योंकि अभी ये जो सीरीज स्टार्ट हुआ है इसका मैंने अभी एक ही वीडियो डाला है। तो अगर आप रोज़ हमारे साथ चलेंगे, ज़्यादा नहीं, अगर हमारे साथ दस या पंद्रह विद्यार्थी भी आते हैं तो उन पंद्रह विद्यार्थियों का भविष्य बनना निश्चित है। तो आप हमारे साथ लगे रहिए, लगभग हम साढ़े नौ दस हज़ार प्रश्न सॉल्व करा देंगे। और एक टाइम ऐसा आएगा कि तीन महीने चार महीने बाद आपकी तैयारी एकदम हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। आप किसी भी एग्जाम में जाएंगे केवल इन्हीं वीडियोस को देखकर जाएंगे और आपको हंड्रेड परसेंट सफलता मिलेगी। तो चलिए आज ज़्यादा समय न नष्ट करते हुए हम सीधे आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो हमने जो भी प्रश्न देख लिए थे उसके आगे चलते हैं। तो हमने लगभग तीस प्रश्नों को देख लिया था। अब हम आगे के प्रश्नों को देखेंगे अभिज्ञानशाकुन्तलम् के।
देख लीजिए ये प्रश्न क्या लिखा है, यूके पी पीएससी 2018, यानी उत्तराखंड में जो लोग, उत्तराखंड का जो लोक सेवा आयोग है उसकी जो आ, Sanskrit की शिक्षक भर्ती परीक्षा थी उसमें पूछा गया था प्रश्न। तो मैंने आपको कहा जैसा कि ये पूरे भारतवर्ष के एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों का एक संग्रह है, तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए, पिछली वीडियो को जरूर जाकर देखें। तो चलिए अगला प्रश्न है, पीडयन्ते गृहिण कथम न तनया विश्लेषदुःखैर्नैव इति कस्य वचनम। तो ये वचन है अभिज्ञान शाकुंतले कण्वस्य। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। पीडयन्ते गृहिण कथम नु तनया विश्लेषदुःखैर्नैव, यह कथन अभिज्ञान शाकुन्तलम् ग्रंथ में कण्व द्वारा कथित है। प्रस्तुत सूक्ति के माध्यम से तपस्वी कर्ण यह बता रहे हैं कि जब अरण्यवासी की दशा इतनी दयनीय तथा विहल है तो दिन रात उनके सामने रहने वाले गृहवासियों को पुत्री की पहली विदाई कितनी कष्टकर लगती होगी। अगला प्रश्न है, आर्त्राणाय वह शस्त्रम न प्रहर्तु मनागसी कथमिदमस्ति अभिज्ञान शाकुंतले। तो ये है वैखानसस्य। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। आर्त्राणाय वह शस्त्रम न प्रहर्तु मनागसी, यह कथन अभिज्ञान शाकुन्तलम् के प्रथम अंक के ग्यारहवें श्लोक में वैखानस नामक तपस्वी तब कहता है जब महाराज दुष्यंत आश्रम के मृगों को मारने के लिए उनका पीछा कर रहे थे, तब वैखानस कहता है कि हे महाराज, आपके शस्त्र तो पीड़ितों की रक्षा के लिए निर्मित है, निरपराधों पर प्रहार के लिए नहीं। अगला प्रश्न है, अधो अंकितेषु पद्येषु शाकुन्तलस्य प्रसिद्ध श्लोकः श्लोक चतुष्टया न गण्यते। तो इसमें जो है अनाघ्रातम पुष्पम किसलय, ये वाला नहीं गणना होती है। श्लोक चतुष्टय में चार श्लोक आते हैं, पातुम न प्रथमम व्यसति जलम सुशुत्र गुरुन कुरु यास्यत यद्य शकुंतलेति, और एक और आता है अचिंतयंती करके, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा, उसको मैंने कई बार डिस्कस भी किया है। तो अधोलिखित पद्यों में अनाग्रातम पुष्पम श्लोक नहीं आएगा, श्लोक चतुष्टय के अंतर्गत नहीं आता है। श्लोक चतुष्टय के विषय में किसी विद्वान द्वारा कहा गया है, काव्येषु नाटकम रम्य तत्र रम्या शकुंतला तत्रापु तत्रापि चतुर्थो अंक तत्र श्लोक चतुष्टयम।
अगला प्रश्न है, लोको नियम्यत इवात्म दशांतरेषु श्लोकांशो अयम तिष्ठति। तो इसका आंसर होगा अभिज्ञान शाकुंतले। तो ये आप देख रहे हैं, ये असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में ये पूछा गया प्रश्न है। तो ये छोटे से छोटे एग्जाम, बड़े से बड़े एग्जाम, आप किसी भी तरह के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको प्रश्न मिल जाएंगे। जो बहुत छोटे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि प्रश्नों की कठिनाई का स्तर बढ़ते जा रहा है। तो अगर आप अपनी तैयारी रख चुके हैं और इन प्रश्न पत्रों को सॉल्व कर लेते हैं तो इसमें तो हर तरह के प्रश्न हैं, तो आपको नए प्रश्न भी यहाँ से मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है, लोको नियम्यत इवात्म दशांतरेषु यह श्लोक अभिज्ञान शाकुन्तलम् में है। अभिज्ञान शाकुन्तलम् महाकवि कालिदास की विश्व प्रसिद्ध कृति है। मेघदूतम तथा रघुवंशम भी कालिदास की कृतियां हैं। मृच्छकटिकम राजा शूद्रक द्वारा रचित दस अंकों का प्रकरण ग्रंथ है। अगला प्रश्न है, शाकुंतल मंगलाचरणे कीदृशः शिवः वर्णितः? तो इसका आंसर होगा अष्टमूर्ति। ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है। देखिए इसकी व्याख्या, अभिज्ञान शाकुन्तलम् के मंगलाचरण में सृष्टि, अग्नि, होता, सूर्य, चंद्र, आकाश, पृथ्वी और वायु अर्थात अष्ट शिव मूर्ति की पूजा हुई है, अतः विकल्प सी सही है। निम्नलिखित में से किस रचना के अंत में कवि ने भगवान शिव से मुक्ति की प्रार्थना की है? निम्नलिखित में से किस रचना के अंत में कवि ने भगवान शिव से मुक्ति की प्रार्थना की है? तो इसका आंसर होगा अभिज्ञान शाकुन्तलम्। इसकी व्याख्या है, अभिज्ञान शाकुन्तलम् के भरत वाक्य में कवि ने भगवान शिव से मुक्ति की प्रार्थना की है। प्रवर्तताम प्रकृति हिताय पार्थिवः सरस्वती श्रुतमहता महीयताम ममापि च क्षपयतु नीललोहितः पुनर्भवम परिगत शक्तिरात्मभू। अगला प्रश्न है, पुरु किसका पुत्र था? तो पुरु जो है वो शकुंतला का, एक मिनट गलत हो गया, पुरु जो है वो शर्मिष्ठा का पुत्र होगा। पुरु किसका पुत्र था? पुरु जो है शर्मिष्ठा का पुत्र था। इसकी व्याख्या देख लीजिए। पुरु ययाति और शर्मिष्ठा का पुत्र था, जबकि शकुंतला और दुष्यंत के पुत्र का नाम सर्वदमन था। मेनका और विश्वामित्र के मिलन से शकुंतला का जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, शाकुंतल कथायाः वास्तवमुपजीव्यमस्ति? तो इसका आंसर होगा महाभारतम। शाकुंतलम की कथा का वास्तविक उपजीव्य महाभारत है। महाभारत के शाकुंतलोपाख्यान में शाकुंतल की कथा मिलती है। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुंतलस्य नांदी पाठे वर्णिता अअद्या सृष्टिरस्ति? तो इसका आंसर होगा जलम।
अभिज्ञान शाकुन्तलस्य नांदी पाठे वर्णिता अद्या सृष्टि जलम अस्ति। अभिज्ञान शाकुन्तलम् के नांदी पाठ में वर्णित आद्या सृष्टि से तात्पर्य जल से है। यथा या सृष्टि या सृष्टि सृष्टुराद्या वहति विधिहुतम या वीर्या च होत्री। अगला प्रश्न है, प्रवर्तताम प्रकृति हिताय पार्थिवः इति भरत वाक्यांशः कस्यास्ति? तो इसका आंसर होगा कालिदासस्य। व्याख्या देख लीजिए। प्रवर्तताम प्रकृति हिताय पार्थिव, यह भरतवाक्य महाकवि कालिदास प्रणीत अभिज्ञान शाकुन्तलम् नाटक का है। शाकुंतलम सात अंकों का प्रसिद्ध नाटक है। शाकुंतलम का संपूर्ण भरतवाक्य इस प्रकार है। प्रवर्तताम प्रकृति हिताय पार्थिवः सरस्वती श्रुत महताम महीयताम ममापि च छपयतु नीललोहितः पुनर्भवं परि परिगत शक्तिरात्मभू। अगला प्रश्न है, सताम ही संदेह पदेषु वस्तुषु प्रमाणमन्तः कर्ण प्रवृत्त्यः इति कस्य उक्ति? तो इसका आंसर होगा कालिदासस्य। सताम ही संदेह पदेषु वस्तुषु प्रमाणमन्तः कर्ण प्रवृत्त्यः इति कालिदासस्य उक्ति। इस सूक्ति का तात्पर्य है कि जिस आचरण में संदेह हो उसमें सज्जन व्यक्ति को अपने अंतःकरण की प्रवृत्ति को ही प्रणाम प्रमाण मानना चाहिए। अगला प्रश्न है, तत्र च श्लोक चतुष्टयम् इत्युक्तौ तत्र इति पदेन आशयो अस्ति। तो इसका आंसर होगा अभिज्ञान शाकुन्तलस्य च चतुर्थो अंकः। तत्र च श्लोक चतुष्टयम् इति उक्तौ तत्र इति पदेन आशयो अभिज्ञान शाकुन्तलस्य च चतुर्थो अंकः अस्ति। अभिज्ञान शाकुन्तलम् का महाकवि कालिदास की नाट्य कृतियों में अद्वितीय स्थान है। अभिज्ञान शाकुन्तलम् के विषय में कहा गया है, काव्येषु नाटकम रम्य तत्र रम्या शकुंतला तत्रापि च चतुर्थो अंको तत्र श्लोक चतुष्टयम्। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुन्तले च रत्नमन्विष्यति मृग्यते ही तत् इति मुक्तिरस्ति। तो इसका आंसर होगा दुष्यन्तस्य।
अभिज्ञान शाकुंतले न रत्नमन्विष्यति मृग्यते ही तत् दुष्यन्तस्य उक्तिरस्ति। अभिज्ञान शाकुन्तलम में न रत्न मन्विष्यति मृग्यते ही तत् यह उक्ति दुष्यंत के द्वारा कथित है, जिसका अर्थ है रत्न ग्राहक को नहीं खोजा करते हैं, ग्राहक ही रत्नों को खोज लिया करते हैं। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुंतल नाटके सताम ही संदेह पदेषु वस्तुषु प्रमाणमन्तः करण प्रवृत्तः इत्यमुक्तिरस्ति। तो ये जो है दुष्यंतस्य इसका आंसर होगा। व्याख्या देख लेते हैं। अभिज्ञान शाकुंतल नाटके सताम ही संदेह पदेषु वस्तुषु प्रमाणमन्तः करण प्रवृत्त्यः दुष्यंतस्य उक्तिरस्ति। अर्थात सज्जनों के लिए संदेह की स्थिति में उनके अंतःकरण की प्रवृत्ति ही प्रमाण होती है। अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक में यह उक्ति दुष्यंत के द्वारा कही गई है। अगला प्रश्न है, न प्रभा तरलम ज्योतिरुदेतु रुदेति वसुधातलात उक्तिरियम वर्तते। तो इसका आंसर होगा अभिज्ञान शाकुंतले। न प्रभा तरलम ज्योतिरुदेति वसुधातलात यह उक्ति अभिज्ञान शाकुंतलम के प्रथम अंक में मिलती है, जिसका अर्थ है कांति से दैदीप्यमान तेज भूतल से उत्पन्न नहीं होता। यह सूक्ति परक वाक्य दुष्यंत के द्वारा कथित है। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुंतल से नांदी पाठे वर्णिता अअद्या सृष्टिरस्ति। तो इसका आंसर होगा जलम। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। अभिज्ञान शाकुंतल से नांदी पाठे वर्णिता अअद्या सृष्टि जलम अस्ति। अभिज्ञान शाकुंतलम के नांदी पाठ में वर्णित विधाता की सर्वप्रथम सृष्टि जल अर्थात जल रूप मूर्ति। अगला प्रश्न है, अर्थो ही कन्या पर की एव शकुंतले कस्येय मुक्ति। तो ये आंसर है कण्वस्य, इसका आंसर होगा। इसको देख लेते हैं। अर्थो ही कन्या पर की एव शाकुंतले कण्वस्य उक्ति अस्ति, अर्थात कन्या वस्तुतः दूसरे का ही धन है। यह सूक्ति अभिज्ञान शाकुंतलम में महर्षि कण्व का कथन है। कालिदास कृत अभिज्ञान शाकुंतलम सात अंकों में वर्णित नाटक है। इसमें धीरोदात्त नायक दुष्यंत और नायिका शकुंतला का प्रणय विवाह का वर्णन है। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुंतल से प्रारंभे नांदी पद्ये इष्टु आद्या सृष्टि का। तो इसका आंसर होगा जलम।
अभिज्ञान शाकुंतलस्य प्रारंभे नांदी पद्ये इष्टु आद्या सृष्टि जलम अस्ति, अर्थात अभिज्ञान शाकुन्तलम् के प्रारंभ में जो मूर्ति सृष्टिकर्ता ब्रह्मा की प्रथम रचना जल रूप मूर्ति है। अभिज्ञान शाकुन्तलम् के मंगलाचरण में अष्टमूर्ति शिव की स्तुति की गई है। मंगलाचरण आशीर्वादात्मक है। मंगलाचरण देख लीजिए। या सृष्टि ष्टुराद्या वहति विधिहुतम या हविर्या च होत्री ये द्वे कालम विधत्तः श्रुति विषय गुणा या स्थिता व्याप्य विश्वम यामाहु सर्वबीज प्रकृतिरीति यया प्रणिनः प्राणवन्तः प्रत्यक्षाभिप्रपन्नस्तु प्र, प्रत्यक्षाभिप्रपन्नस्तनूभिर्वतु वस्ताभिरष्टाभिरीशः। अगला प्रश्न है, न प्रभा तरलम ज्योतिरुदेति वसुधातलात् इत्युक्ति वर्तते। तो ये इसका आंसर होगा अभिज्ञान शाकुंतले। न प्रभा तरलम ज्योतिरुदेति वसुधातलात् इत्युक्ति अभिज्ञान शाकुंतले वर्तते, अर्थात कांति से चमकती हुई बिजली ज्योति भूमि भूतल से उत्पन्न नहीं होती। यह उक्ति महाकवि कालिदास द्वारा विरचित अभिज्ञान शाकुन्तलम् नाटक से लिया गया है। इस नाटक में सात अंक और लगभग एक सौ छियानवे श्लोक हैं। अगला प्रश्न है, यदि यथा वदत्यधिपस्थात्वं पतिकुले तव दास्यमपि क्षमम् इति कस्य काव्यांशः? तो इसका आंसर होगा महाकवे कालिदासस्य। यदि यथा वदत्यधिपस्थात्वं पतिकुले तव दास्यमपि क्षमम्, यह पद्यांश महाकवि कालिदास से संबंधित है। इसका वर्णन अभिज्ञान शाकुन्तलम् में प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, तपोधनम वेत्सि न माम उपस्थितम इति कस्य परिचयो अस्ति? तो इसका आंसर होगा दुर्वाससः। तपोधनम वेत्सि न माम उपस्थितम, इस वाक्य से दुर्वासा ऋषि का परिचय मिलता है। यह पद्य शाकुंतलम के चतुर्थ अंक का है। जब शकुंतला राजा दुष्यंत की चिंता में मग्न थी, उसी समय ऋषि दुर्वासा आ जाते हैं और शकुंतला उनका आगमन नहीं जान पाती। तब दुर्वासा ऋषि कहते हैं, विचिन्तयन्ति यमन्यमानसा तपोधनं वेत्सि न मामुपस्थितं स्मिर स्मरिष्यति त्वा न स बोधितो अपि सन् कथा प्रमत्तः प्रथमं कृतामिव। इसका अर्थ मैंने बता दिया था, इसलिए मैं यहाँ पर समय ज़्यादा व्यर्थ नहीं करूँगी, तो आप लोग देख लीजिएगा। अभिज्ञान शाकुंतले दुष्यंत, अभिज्ञान शाकुंतले विदूषकस्य किम नाम? तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये हर तरह के एग्जाम में आता है, तो इसका आंसर होगा माधव्य। महाकवि कालिदास विरचित अभिज्ञान शाकुंतलम सात अंकों का विश्व प्रसिद्ध नाटक ग्रंथ है। इसमें राजा दुष्यंत एवं शकुंतला के गांधर्व विवाह का वर्णन है। शाकुंतलम के विदूषक का नाम माधव्य माधव्य है। अभिज्ञान शाकुंतले दुष्यंतस्या गमन काले अभिज्ञान शाकुंतले दुष्यंतस्या गमन काले महर्षि कण्वः कुत्रासीत्? तो इसका आंसर हो जाएगा सोमतीर्थे। अभिज्ञान शाकुंतले दुष्यंतस्यागमन काले महर्षि कण्वः सोमतीर्थे गतः। अभिज्ञान शाकुंतल में दुष्यंत के आगमन काल के समय महर्षि कण्व शकुंतला के भाग्य निवारणार्थ सोमतीर्थ को जाते हैं। अगला प्रश्न है, शकुंतला यम मृगशावकम पुत्रवत पालयति तस्य नाम किम? तो उसका नाम था दीर्घोपांगः। शकुंतला यम मृगशावकः पुत्रवत पालयति तस्य नाम दीर्घापांगः आसीत्। अर्थात शकुंतला ने जिस मृगशावक की को पुत्र की तरह पाला था उसका नाम दीर्घापांग था। अभिज्ञान शाकुंतलस्य कथानकम कस्मिन्नाधारितं वर्तते? तो इसका आंसर होगा पुराणस्य शकुन शाकुंतलाख्याने। तो यहाँ पे देख लीजिए, अभिज्ञान शाकुंतलस्य कथानक महाभारत के शाकुंतलोपाख्याने वर्तते, यानी अभिज्ञान शाकुंतलम का कथानक महाभारत की आदि पर्व का शाकुंतलोपाख्यान अड़सठ चौहत्तर अध्यायों में मिलता है। अगला प्रश्न है, आज हम ज्यादा से ज्यादा प्रश्नों को कवर करने का प्रयास करेंगे। उद्गलित दर्भ कवला मृग्यः परित्यक्त नर्तना मयूरा अपसृत पांडुपत्रा मुंच्यत्य श्रोणीव लता श्लोको अय अभिज्ञान शाकुंतलस्य कस्मिन्नो अस्ति, कस्मिन् अंके अस्ति। तो ये जो है ये चतुर्थ अंक से लिया गया है। इसकी व्याख्या देख लेते हैं।
उद्गलित दर्भ कवला मृग्य परित्यक्त नर्तना मयूरा अपसृत पांडुपत्रा मुंच मुंच मुंच्यत्य शृणुलता। यह श्लोक अभिज्ञान शाकुन्तलम् के चतुर्थ अंक का है, जिसका अर्थ है मृगियों ने कुशा का ग्रास उगल दिए हैं, मोरों ने नाचना छोड़ दिया है और लताएँ पीले पत्तों को डालकर मानो अपने आँसू बहा रही हैं। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुंतले विदूषकस्य नाम किमस्ति? तो इसका आंसर हो जाएगा माढव्यः। अभिज्ञान शाकुंतले विदूषकस्य नाम माधव्य अस्ति। अभिज्ञान शाकुन्तलम् नाटक में विदूषक का नाम माधव्य है। वह राजा दुष्यंत का अंतरंग मित्र व हास्य रस का एक पात्र है। अगला प्रश्न है, किमिव हि मधुराणां मंडनम नाकृतीनां सूक्तिरियं शाकुन्तलस्य कस्मिन् अंके अस्ति? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रथमे। किमिव हि मधुराणां मंडनम नाकृतीनां सूक्तिरियं शाकुन्तलस्य प्रथमे अंके अस्ति, क्योंकि सुंदर आकृतियों के लिए क्या वस्तु अलंकार नहीं होती, यह सूक्ति शाकुंतल के प्रथम अंक में वर्णित है। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुन्तलस्य षष्ठे अंके का अप्सरा मंचे भवति? तो इसका आंसर होगा सानुमति। अभिज्ञान शाकुन्तलस्य षष्ठे अंके सानुमति अप्सरा मंचे भवति। अभिज्ञान शाकुन्तलम् के षष्ठांक में सानुमति नाम की अप्सरा मंच पर दिखाई देती हैं। मेनका की एक सखी सानुमति अदृश्य रूप में राजा के पास आकर उसकी अवस्था को देखती है। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुन्तलम् के चतुर्थ अंक में लोको नियम्यत इवात्म दशांतरेषु पद्यांश में अलंकार है। तो इस पद्यांश में उत्प्रेक्षा अलंकार है। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। अभिज्ञान शाकुन्तलम् के चतुर्थ अंक में लोको नियम्यत इवात्म दशांतरेषु में उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा इस प्रकार है, संभाव संभावन मतोत्प्रेक्षा प्रकृतस्य समेन यत। अगला प्रश्न है, तपोधनम वेत्सि न माम उपस्थितम इति कस्य परिचयो अस्ति? तो ये है दुर्वाससः। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। तपोधनम वेत्सि न माम उपस्थितम, इस वाक्य में से दुर्वासा ऋषि का परिचय मिलता है। यह पद्य शाकुंतलम के चतुर्थ अंक का है। जब शकुंतला राजा दुष्यंत की चिंता में मग्न थी, उसी समय दुर्वासा आ जाते हैं और शकुंतला उनका आगमन नहीं जान पाती। तब दुर्वासा ऋषि कहते हैं, विचिन विचिन्तन्ति यमन्यमानसा तपोधनं वेत्सि न मामुपस्थितं। स्म, स्मरिष्यति त्वा न सबोधितो अपि सन कथा प्रमत्तः प्रथमं कृतामेव। अगला प्रश्न है, को नामोषदकेन नवमालिका सिंचति इति कथनम अस्ति? तो ये कथन है प्रियंवदाया। को नामोषदकेन नवमालिका सिंचति अर्थात नवमालिका चमेली को भला कौन गर्म जल से सींचेगा? यह कथन प्रियंवदा का है। यह कथन अभिज्ञान शाकुंतलम से संबंधित है। शाकुंतलम महाकवि कालिदास का सात अंकों का महत्वपूर्ण नाटक ग्रंथ है। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुंतले चतुर्थांके लोको नियम्यत इवात्म दशांतरेषु इत्यत्र अलंकारो अस्ति। तो इसमें अलंकार है उत्प्रेक्षा अलंकार। अभिज्ञान शाकुंतलम के चतुर्थ अंक में प्रयुक्त लोको नियम, नियम्यत इवात्म दशांतरेषु इस पंक्ति में उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा इस प्रकार है, भवेत संभावनो अथोत्प्रेक्षा। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुंतल से उपजीव्यम अस्ति तो इसका आंसर होगा शिव पुराण। अभिज्ञान शाकुंतलम का उपजीव्य, अभिज्ञान शाकुंतलम का उपजीव्य महाभारत है। महाभारत के आदि पर्व में शाकुंतलम की कथा का वर्णन है। महाभारत महर्षि कृष्ण द्वैपायन वेदव्यास की रचना है, जो कि पर्वों में विभक्त है। तो यहाँ पे शिव पुराण दिया है, लेकिन इसका आंसर होना चाहिए महाभारतम। आगे। दिष्ट्या धूमाकुलित दृष्टेरपि यजमानस्य पावक एवाहुति पतिता इति कथनम अस्ति। तो इसका आंसर होगा कण्वस्य। दिष्ट्या धूमाकुलित दृष्टेरपि यजमानस्य पावक एवाहुति पतिता, यह कथन प्रियंवदा का है। यह गद्यांश अभिज्ञान शाकुंतलम का है, जिसमें प्रियंवदा अनुसुईया को शकुंतला के विषय में बताती हुई कहती है, वस्तुतः यह कथन कण्व का है, किंतु रंगमंच के द्वारा प्रियंवदा अभिनय अभिनय है, इसलिए इसका वक्ता प्रियंवदा को माना जाता है। अगला प्रश्न है, प्रियंवदानसूयै प्रियंवदानसूयै सख्यौ आस्ताम। तो इसका आंसर होगा शकुंतलाया। महाकवि कालिदास का, कालिदास प्रणीत अभिज्ञान शाकुंतलम विश्व साहित्य का सर्वोत्कृष्ट नाटक ग्रंथ है, जो सात अंकों में विभक्त है। इस नाटक ग्रंथ में अनुसुईया और प्रियंवदा नामक दो तपोवन की शिष्याएँ शकुंतला की सखी के रूप में चित्रित की गई हैं। दीपशिखा इत्यनेन उपाधिनाम ज्ञायते। तो इसका आंसर होगा कालिदासः। दीपशिखा यह उपाधि महाकवि कालिदास की है। यह उपाधि यह उपाधि इंदुमती स्वयंवर के दौरान कालिदास को दी गई थी। महाकवि माघ की उपाधि घंटा माघ, भारवी की उपाधि आत्रपद एवं श्रीहर्ष की उपाधि उत्प्रेक्षा कवि के रूप में वर्णित है। अगला प्रश्न है, भगवान खलु एष न आशी। भगवान खलु एषः न आसी। तो इसका आंसर होगा वरह। भगवन, वरह खलु एष न आशी अर्थात भगवान, यह वस्तुतः वर है, केवल आशीर्वाद नहीं। यह कथन कालिदास कृत अभिज्ञान शाकुन्तलम् नाटक के चतुर्थ अंक में गौतमी का है। अर्थो ही परकीय एव। तो इसका आंसर होगा कन्या। अर्थो ही कन्या परकीय एव, यह सूक्ति अभिज्ञान शाकुन्तलम् नाटक के चतुर्थ अंक से लिया गया है। शकुंतला की विदाई के समय काश्यप कण्व का कथन है कि कन्या वस्तुतः पराई संपत्ति है। अर्थो ही कन्या परकीय एव तामद्य संप्रेषु, संप्रेष्य परिग्रहीतु। अगला प्रश्न है, सी वास्ते संतु। तो इसका आंसर होगा पंथानः। तो पूरा वाक्य है, शी वास्ते पंथानः संतु, अर्थात तुम्हारा मार्ग मंगलमय हो। सी वास्ते पंथानः संतु, तुम्हारा मार्ग मंगलमय हो। यह कथन कालिदास कृत अभिज्ञान शाकुन्तलम् नाटक के चतुर्थ अंक में काश्यप ऋषि पतिगृह जाती हुई शकुंतला को कहते हैं। गुणवते कन्यका इत्य इत्ययं तावत् प्रथमं संकल्पः। तो इसका आंसर होगा प्रतिपादनीय। तो देख लीजिए कि कितना मतलब माइनर माइनर अंतर है ऑप्शनों में। तो आप यहीं पे आप देखिए, यहाँ पे लिखा है प्रतिपादनीयम, फिर है प्रतिपादनीयानि, प्रतिपादनीयाम। तो आपको याद रखना है प्रतिपादनीय, प्रतिपादनीय। व्याख्या देख लीजिए। गुणवते कन्यका प्रतिपादनीय इत्ययं तावत् प्रथमं संकल्प। गुणवान सुयोग्य व्यक्ति को कन्या देनी चाहिए। यह माता पिता का प्रथम संकल्प होता है। महाकवि कालिदास कृत अभिज्ञान शाकुन्तलम् नाटक के चतुर्थ अंक में अनुसुईया प्रियंवदा से कहती है, गुणवते कन्यका प्रतिपा गुणव गुणवते कन्यका प्रतिपादनीयेत्ययं तावत् प्रथमः संकल्पः। अगला प्रश्न है, अधो विद्यमानानां प्रश्नानाम् उत्तरं प्रदेयं शकुंतला प्रति दुर्वाससः शापः कस्मिन् अंके वर्णितम्? तो इसका आंसर होगा चतुर्थ। शकुंतला प्रति दुर्वाससः शापः चतुर्थो अंकः वर्णितम। विचिन्तयन्ति यमन्यमानसा तपोधनं वेत्सि न मामुपस्थितं स्मरिष्यति त्वां न स बोधितो अपि सन् कथां प्रमत्तः प्रथमं कृतामेव। अगला प्रश्न है, अधो विद्यमानानां प्रश्नानाम उत्तरं प्रदेयम। अभिज्ञान शाकुन्तलम नाटके का नायिका? तो इसका आंसर होगा शकुंतला। अभिज्ञान शाकुंतल नाटके शकुंतला नायिका। महाकवि कालिदास विरचित अभिज्ञान शाकुन्तलम Sanskrit साहित्य का अमूल्य निधि है। यह नाटक सात अंकों में विभक्त है, जिसका नायक पुरुवंशी राजा दुष्यंत तथा नायक शकुंतला है। अगला प्रश्न है, अधो विद्यमानानां प्रश्नानाम उत्तरं प्रदेयम। कामार्ता ही प्रकृति कृपणाश्चेतना चेतनेषु सुक्तिरियं कस्य ग्रंथस्य? तो इसका आंसर होगा अभिज्ञान शाकुन्तलम्। कामार्ता ही प्रकृति कृपणाश्चेतना चेतनेषु यह सूक्ति महाकवि कालिदास कृत मेघदूतम खंडकाव्य से अवतरित है। अगला प्रश्न है, अधो विद्यमानानां प्रश्नानाम उत्तरं प्रदेयम अभिज्ञान शाकुन्तलम नाटके मुख्य रसः कः? तो इसका आंसर होगा श्रृंगारः। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। अभिज्ञान शाकुन्तलम नाटक के मुख्य रसः श्रृंगारः। अभिज्ञान शाकुन्तलम नाटक का मुख्य रस श्रृंगार है, अन्य रस उसके सहायक हैं। एक एव भवेदंगी श्रृंगारो अंग मन्ने रसा सर्वे शाकुंतलम में श्रृंगार रस मुख्य है तथा वीर भयानक हास्यादि रस उसके अंग रूप में निबद्ध हैं। तो आप ये देख सकते हैं, ये JSSC TGT 2018 यानी झारखंड में पूछा गया प्रश्न है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इसमें पूरे भारतवर्ष के Sanskrit विषय में पूछे गए प्रश्नों का संग्रह है, तो आपके लिए वीडियो बहुत ही लाभकारी होगी। अगला है, अधो विद्यमानानां प्रश्नानाम उत्तरं प्रदेयं पीडयन्ते गृहिणः कथम न तनया विश्लेष दुखैर्नैव कस्योक्तिरियम्। तो इसका आंसर होगा कण्वः। पीडयन्ते गृहिणी, पीडयन्ते गृहिणः कथम न तनया विश्लेषदुःखैर्न वै। यह उक्ति महर्षि कण्व काश्यप की है। इसका वर्णन अभिज्ञान शाकुन्तलम् के चतुर्थ अंक के छठवें श्लोक में है। पुत्री शकुंतला के प्रति स्नेह के कारण मेरे जैसे वनवासी की ऐसी व्याकुलता है, तब गृहस्थ लोग पहली बार होने वाले पुत्री के वियोग जनित दुख से क्यों न पीड़ित होते होंगे। अगला प्रश्न है, अधो विद्यमानानां प्रश्नानाम् उत्तरं प्रदेयम् अभिज्ञान शाकुंतल नाटकस्य उत्स कुतः? तो इसका आंसर होगा महाभारतम पद्म पुराणम। अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक की कथा महाभारत तथा पद्म पुराण इन दो प्राचीन ग्रंथों से उपलब्ध होती है। महाभारत के आदि पर्व के शकुंतलोपाख्यान में शकुंतला की कथा वर्णित है। भगवन खलु, देखिए ये प्रश्न फिर से रिपीट हो गया पीएचडी की परीक्षा में, भगवन खलु एष न आसी, तो इसका आंसर होगा वरह। भगवन वरह खलु एष न आसी अर्थात भगवन यह वस्तुतः वर है, केवल आशीर्वाद नहीं। यह कथन कालिदास कृत अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक का चतुर्थ अंक में गौतमी का है। अर्थो ही परकी एव, तो इसमें क्या होगा? अर्थो ही कन्या परकी एव। ये बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है। अर्थो ही कन्या पर की एव, यह सूक्ति अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक के चतुर्थ अंक से लिया गया है। शकुंतला की विदाई के समय काश्यप कण्व का कथन है कि कन्या वस्तुतः पराई संपत्ति है। अर्थो ही कन्या पर की एव तामद्य संप्रेष्य परिग्रहीतु। फिर देखिए, फिर पूछा है सी वास्ते शंतु, तो इसका आंसर होगा आंसर होगा पंथानः। सी वास्ते पंथानः संतु अर्थात तुम्हारा मार्ग मंगलमय हो। तो आप किसी को भी जाते वक्त Sanskrit में मंगल कामना दे सकते हैं कि शी वास्ते पंथानः शंतु। यह कथन कालिदास कृत अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक के चतुर्थ अंक में काश्यप ऋषि पतिगृह जाती हुई शकुंतला को कहते हैं। अगला प्रश्न है, गुणवते कन्यका इत्ययं तावत् प्रथमः संकल्पः, तो इसका आंसर होगा प्रतिपादनीया। गुणवते कन्यका प्रतिपादनीया इत्ययं तावत् प्रथमः संकल्पः। गुणवान सुयोग्य व्यक्ति को कन्या देनी चाहिए, यह माता पिता का प्रथम संकल्प होता है। महाकवि कालिदास कृत अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक के चतुर्थ अंक में अनुसुईया प्रियंवदा से कहती है, गुणवते कन्यका प्रतिपादनीयत्यम तावत् प्रथमः संकल्पः। अगला प्रश्न है, अधो विद्यमानानां प्रश्नानाम् उत्तरं प्रदेयं शकुंतला प्रति दुर्वाससः शाप कस्मिन् अंकं वर्णितम, तो ये इसका आंसर होगा चतुर्थ। शकुंतला प्रति दुर्वाससः शाप चतुर्थो अंको अंकः वर्णितम। विचिन्तयन्ति यमन्यमानसा तपोधनं वेत्सि न मामुपस्थितं स्मरिष्यति त्वां न स बोधितो अपि सन् कथा प्रमत्तः प्रथमं कृतामि। तो आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे प्रश्न रिपीट भी हो रहे हैं, तो जो प्रश्न रिपीट हो रहे हैं उनके महत्वपूर्ण होने की संभावना बहुत ज़्यादा है, तो इसको आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा। अधो विद्यमानानां प्रश्नानाम् उत्तरं प्रदेय अभिज्ञान शाकुंतले नाटके का नायिका, तो इसका आंसर होगा शकुंतला।
अभिज्ञान शाकुंतलम नाटके शकुंतला नायिका महाकवि कालिदास विरचित अभिज्ञान शाकुंतलम Sanskrit साहित्य का अमूल्य निधि है। यह नाटक सात अंकों में विभक्त है, जिसका नायक पुरुवंशी राजा दुष्यंत तथा नायिका शकुंतला है। अगला प्रश्न है, अधो विद्यमानानां प्रश्नानाम उत्तरम प्रदेयम कामार्ता ही प्रकृति कृपणाश्चेतना चेतनेषु सुक्तिरियम कस्य ग्रंथस्य। तो इसका आंसर होगा मेघदूत। एक मिनट हम्म। मेघदूतम का एक प्रश्न इसमें आ गया है तो इसको भी देख लीजिएगा। कामार्ता ही प्रकृति कृपणाश चेतना चेतनेशु यह सुक्ति महाकवि कालिदास कृत मेघदूतम खंडकाव्य से अवतरित है। अगला प्रश्न है, अधो विद्यमानानाम प्रश्नानाम उत्तरम प्रदेयम अभिज्ञान शाकुंतले नाटके मुख्य रस कह तो इसका आंसर होगा श्रृंगार। अभिज्ञान शाकुंतलम नाटके मुख्य रस श्रृंगार। अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक का मुख्य रस श्रृंगार है, अन्य रस उसके सहायक हैं। एक एक भवेदंगी श्रृंगारो अंगमन्ने रसा सर्वे शाकुंतल में श्रृंगार रस मुख्य है। तवीर भयानक हास्यादि रस उसके अंग के रूप में निबद्ध है। अगला प्रश्न है, अधो विद्यमानानाम प्रश्नानाम उत्तरम प्रदेयम पीड़यन्ते गृहण कथम न तनया विश्लेष दुखैर्नैव कस्य उक्तिरियम तो ये कण्व का कथन है। तो इसको देख लीजिए, पीड़यन्ते गृहण कथम न तनया विश्लेष दुखैर्नैव, यह उक्ति महर्षि कण्व काश्यप की है। इसका वर्णन अभिज्ञान शाकुंतलम के चतुर्थ अंक के छठवें श्लोक में है। पुत्री शकुंतला के प्रति स्नेह के कारण बोलते हैं कण्व कि मेरे जैसे वनवासी को ऐसी व्याकुलता है, तब गृहस्थ लोग पहली बार होने वाले पुत्री के वियोग जनित दुख से क्यों न पीड़ित होंगे। ये सब प्रश्न आप देख रहे हैं कि रिपीट हो रहे हैं, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। फिर है अगला प्रश्न, अधो विद्यमाना नाम प्रश्नानाम उत्तरम प्रदेयम अभिज्ञान शाकुंतलम से उत्सकुतः, तो इसका आंसर होगा महाभारत का पद्म पुराण। अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक की कथा महाभारत तथा पद्म पुराण इन दो प्राचीन ग्रंथों से उपलब्ध होती है। महाभारत के आदि पर्व के शाकुंतलोपाख्यान में शकुंतला की कथा वर्णित है। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं, इसमें यूजीसी में भी पूछे गए प्रश्नों को डाला गया है, तो आप देख सकते हैं कि इसमें हर तरह के एग्जाम के प्रश्न एक ही जगह है, तो एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको किसी भी ग्रंथ के प्रश्न अगर मिल जा रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है, तो इसको आप जरूर ध्यान रखिएगा। अभिज्ञान शाकुंतले धीवर वृत्तांतः कस्य उदाहरणम, तो इसका आंसर होगा प्रवेशकस्य। अभिज्ञान शाकुंतलम में धीवर वृत्तांत प्रवेशक का उदाहरण है। अभिज्ञान शाकुंतलम महाकवि कालिदास विरचित प्रसिद्ध नाटक है, नाटक ग्रंथ है जो सात अंकों में विभक्त है। अभिज्ञान शाकुंतले दुष्यंतस्य पुरोहितः भवति, तो इसका आंसर होगा सोमरातः।
अभिज्ञान शाकुन्तलम में दुष्यंत के पुरोहित का नाम सोमरात था। अभिज्ञान शाकुन्तलम महाकवि कालिदास का सात अंकों में विभक्त प्रसिद्ध नाटक है। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुन्तलम नाटके दुष्यंत शकुंतलयो पुत्रस्य नाम किम वर्तते? तो आप देख रहे हैं कि कितने सारे एग्ज़ाम में पूछा गया है तो इसका आंसर है सर्वदमन। अभिज्ञान शाकुन्तलम नाटक में दुष्यंत शकुंतला के पुत्र का नाम सर्वदमन है। यही आगे चलकर भरत नाम से प्रसिद्ध होता है। अभिज्ञान शाकुन्तलम नाटक सात अंकों में विभक्त महाकवि कालिदास का विश्व प्रसिद्ध नाटक है। इसका नायक राजर्षि दुष्यंत एवं नायिका शकुंतला है। अभिज्ञान शाकुंतले परित्यागांतरम शकुंतला कुत्र न्यवसत? तो इसका आंसर होगा मारीचाश्रमे। इसकी व्याख्या देख लीजिए। अभिज्ञान शाकुंतले परित्यागांतरम शकुंतला मारीचाश्रमे न्यवसत, अर्थात अभिज्ञान शाकुन्तलम् में परित्याग के बाद शकुंतला मारीच के आश्रम में रहती थी। दुर्वासा ऋषि के शाप वसात राजा दुष्यंत शकुंतला को नहीं पहचान पाते, जिस कारण क्षुब्ध शकुंतला को सानुमति नामक अप्सरा अदृश्य सत्ता अपने साथ ले जाती है। अगला प्रश्न है, तपोधनम वेत्सि न माम उपस्थितम इति कस्य परिचयो अस्ति? तो इसमें आंसर होगा दुर्वाससः। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। तपोधनम वेत्सि न माम उपस्थितम, इस वाक्य से दुर्वासा ऋषि का परिचय मिलता है। यह पद्य शाकुंतलम के चतुर्थ अंक का है। जब शकुंतला राजा दुष्यंत की चिंता में मग्न थी, उसी समय दुर्वासा आ जाते हैं और शकुंतला उनका आगमन नहीं जान पाती, तब दुर्वासा ऋषि कहते हैं, विचिंतयन्ति यमन्य मानसा तपोधनम वेत्सि न माम उपस्थितम स्मरस्यति त्वाम न सबोधितो अपि सन कथा प्रमत्तः प्रथमं कृतामेव। अगला प्रश्न है, यदि यथा वदत्यधिपस्थात्वं पतिकुले तव दास्यमपि क्षमम इति कस्य काव्यांशः? तो ये है महाकवि कालिदासस्य। की व्याख्या देख लीजिए। यदि यथा वदत्यधिपस्थात्वं पतिकुले तव दास्यमपि क्षमम, यह पद्यांश महाकवि कालिदास संबंधित इसका वर्णन अभिज्ञान शाकुन्तलम् से प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुन्तलम् के चतुर्थ अंक में लोको नियम्यत इवात्म दशांतरेषु पद्यांश में अलंकार है, तो इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। अभिज्ञान शाकुन्तलम् के चतुर्थ अंक में लोको नियम्यत इवात्म दशांतरेषु में उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा इस प्रकार है, संभावन मथोत्प्रेक्षा प्रकृतस्य समेन यत तत्र च श्लोक चतुष्टयम् इत्युक्तौ तत्र इति पदेन आशयो अस्ति। तो इसका आंसर होगा अभिज्ञान शाकुन्तलस्य चतुर्थो अंक। तत्र च श्लोक चतुष्टयम, इस उक्ति में तत्र इस पद का आशय अभिज्ञान शाकुन्तलम् के चतुर्थो अंक से है। इस विषय में एकोक्ति प्रसिद्ध है, काव्येषु नाटकम रम्य तत्र रम्या शकुंतला तत्रापि चतुर्थो अंक तत्र श्लोक चतुष्टयम।
अगला प्रश्न है, आरभटी वृत्ति कस्मिन रसे भवती? तो आरभटी वृत्ति जो है वो रौद्र विभत्से च। आरभटी वृत्ति रौद्र और विभत्स रसों में प्रयुक्त होती है। इस संबंध में एक पद द्रष्टव्य है, श्रृंगारे कौशिकी वृत्ति श्रृंगारे कौशिकी वीरे सात्वती आरभटी पुनः रसे रौद्रे च विभत्से वृत्ति सर्वत्र भारती। अगला प्रश्न है, नांदी प्रयुक्तो भवति। तो इसका आंसर होगा गद्य काव्य। नांदी का प्रयोग रूपक अर्थात नाटकों में होता है। नांदी का लक्षण है। इसका आंसर होना चाहिए रूपक। नांदी का प्रयोग रूपक अर्थात नाटकों में होता है। नांदी का लक्षण इस प्रकार है। आशीर्वचन संयुक्ता स्तुत्यर्यस्मात् प्रयुज्यते देव द्विज देव द्विज नृपादीनां तस्मान् नांदिति संगीता। अगला प्रश्न है, सताम ही संदेह पदेषु वस्तुषु प्रमाणमन्तः करण प्रवृत्तिः इति कस्य उक्ति? तो इसका आंसर होगा कालिदासस्य। सताम ही संदेह पदेषु वस्तुषु प्रमाणमन्तः करण प्रवृत्तिः यह उक्ति महाकवि कालिदास प्रणीत अभिज्ञान शाकुन्तलम के प्रथम अंक की है। अभिज्ञान शाकुन्तल से नांदी पाठे वर्णिता अद्या सृष्टिरस्ति, तो इसका आंसर होगा जलम। अभिज्ञान शाकुन्तल से नांदी पाठे वर्णिता अद्या सृष्टिरस्ति जलम। अभिज्ञान शाकुन्तलम के नांदी पाठ में वर्णित आद्या सृष्टि से तात्पर्य जल से है। यथा या सृष्टि ष्टुराद्या वहति विद्युतम या हविर्या च होत्री। अर्थो ही कन्या पर की एव शाकुंतले कस्य मुक्ति, तो ये जो उक्ति है ये कण्वस्य कर्ण की है। अर्थो ही कन्या पर की एव शाकुंतलम में यह महर्षि कण्व की उक्ति है। यह चतुर्थ अंक का बाईसवां श्लोक है। इसमें कण्व कहते हैं कि कन्या वस्तुतः पराया ही धन होता है। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुन्तलम में ययाति के किस पुत्र का नाम उल्लिखित है? तो इसका आंसर होगा पुरु। इसकी व्याख्या देख लीजिए। अभिज्ञान शाकुन्तलम में ययाति के पुत्र पुरु का नाम उल्लिखित है। यह प्रकरण अभिज्ञान शाकुन्तलम के चतुर्थ अंक का है। पतिगृह गमन के समय शकुंतला पिता कण्व ऋषि से प्रणाम करती है। काश्यप आशीर्वाद देते हुए कहते हैं, जैसे शर्मिष्ठा ने सम्राट पुत्र पुरु को प्राप्त किया था, उसी प्रकार तू भी सम्राट पुत्र को प्राप्त करे। तो आप देख रहे हैं कि व्याख्या के माध्यम से आपको बहुत सारी चीजें तैयार होती जा रही हैं, तो इसको आप बहुत ध्यान से देखिएगा। शाकुंतलम शकुंतला से भर्तुर बहुमता भव, यह वाक्य किसने कहा?
तो ये एक तापसी ने कहा था। इसकी व्याख्या देख लीजिए। उक्त श्लोकांश कालिदासकृत अभिज्ञान शाकुन्तलम् के चतुर्थ अंक से लिया गया है। इसमें शकुंतला की विदाई के शुभ मुहूर्त के में आश्रम की एक तापसी शकुंतला का आशीर्वाद रूप में यह कहा गया है कि तुम अपने पति की प्रिय हो वो। को नामुषदकेन नवमालिका सिंचती, यह वाक्य किस ग्रंथ में आया है? तो यह वाक्य अभिज्ञान शाकुन्तलम् में आया है। इसकी इसकी व्याख्या आप देख सकते हैं। प्रस्तुत वाक्यांश अभिज्ञान शाकुन्तलम् के चतुर्थ अंक से लिया गया है, जिसमें शकुंतला के लिए यह कहा गया है कि कौन उष्ण उदक गर्म जल से नवमालिका को सींचने का प्रयास कर रहा है। अगला प्रश्न है, तेजोद्वयस्य युगपद व्यसनोदयाभ्याम लोको नियमित इवात्म दशांतरेषु यह किस पात्र का कथन है? तो यह जो है कण्व शिष्य का कथन है। तेजोद्वयस्य युगपद व्यसनोदयाभ्याम लोको नियम्यत इवात्म दशांतरेषु यह कण्व शिष्य का कथन है। यह अभिज्ञान शाकुन्तलम् के चतुर्थ अंक से लिया गया है। इसका आशय है, यह संसार दो तेजों के एक साथ अस्त और उदय के द्वारा मानो अपने दशा विशेषों को नियंत्रित हो रहा हो। अगला है, कामी स्वतः पश्यति, यह सूक्ति है दुष्यंत की। कामी स्वतः पश्यति, यह सूक्ति अभिज्ञान शाकुन्तलम् के द्वितीय अंक के द्वितीय श्लोक में निहित है। इस सूक्ति को राजा दुष्यंत ने कहा है, जिसके अनुसार कामी व्यक्ति सब जगह अपनी ही बात देखता है। अगला प्रश्न है, तवास्मि गीता रागेण हरिणा प्रसभ हतः, एष राजेव दुष्यंतः सारंग सारंगेणातिरहंसा उपयुक्त श्लोक किसका उदाहरण है? तो ये जो है प्रस्तावना का उदाहरण है। तो इसकी व्याख्या हम बाद में देख लेंगे। तो आज हम जो है लगभग हमने बहुत सारे प्रश्नों को देख लिया। तो आप पिछली वीडियो को भी जाकर देख लीजिएगा, ये उसका पार्ट टू है। हम पहले जल्दी से जल्दी अभिज्ञान शाकुन्तलम् के जितने भी प्रश्न हैं उनको सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, फिर हम तुरंत दूसरे ग्रंथ पे आएँगे। इस तरह से हम करके वेद, पुराण, साहित्य, व्याकरण, Sanskrit वांग्मय के जितने भी क्षेत्र हैं, सभी क्षेत्रों से आए हुए प्रश्नों को एक ही प्लेटफॉर्म पे देखेंगे। वो भी पूरे भारतवर्ष की विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को एक साथ देखेंगे ताकि आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो सके। आपको वीडियो कैसा लगा इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मुझे कोई सुझाव देना है तो उसे भी दीजिए, आपको कोई सहायता चाहिए तो उसे भी बताइए। हम उसके ही अनुरूप आपको वीडियो प्रोवाइड करने का पूरा प्रयास करेंगे। तो आप हमारे वीडियो को ज़रूर देखिए, बहुत सारे मित्रों को शेयर करिए। हमारा चैनल बिल्कुल निःशुल्क है। आप एक समय पाएँगे कि इस प्लेटफॉर्म पे आपको Sanskrit विषय संबंधित सारी सामग्री उपलब्ध है, वो भी निःशुल्क। तो चलिए मिलते हैं अगले क्लास में इसके अगले पार्ट के साथ। तब तक के लिए नमः संस्कृताय, धन्यवाद।